चलिए तो फिर शुरू करते हैं। तो फिर अभी अपन डिस्कस करने वाले हैं Precot लिमिटेड को। इनकी जो करंट प्राइस चल रही है वो चल रही है two sixty four point one five rupees की और बुक वैल्यू है थ्री थर्टी फोर रुपीज़ की। ये जो कंपनी है ये textile प्रोडक्ट्स में डील करती है, yarn, fabric and textile textile products जो हैं उसमें डील करते हैं। ये 1962 में ये इनकॉर्पोरेट हुई थी ये कंपनी, जून 1962 में। तो चलिए अब अपन देखते हैं और इनके प्रोज एंड कॉन्स में पहले बुरी चीज़ें देख लेते हैं। तो कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो लो है, कंपनी ने जो है अपनी सेल्स ग्रोथ पुअर दिखाई है 6.11% की लास्ट पाँच साल से। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी लो है 9.52% का लास्ट थ्री इयर्स से। अर्निंग्स में अदर इनकम इंक्लूडेड है 7.13 करोड़ की और डिविडेंड पे आउट भी लो है, वो है 2.28% का लास्ट तीन साल से। ये अच्छी चीज़ों में जो इसमें लिखा है वो है स्टॉक जो ट्रेड कर रहा है 0.79 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। अब अगर अपन देखें इनके प्रॉफिट्स पे तो यहाँ पे इनको जो है लगातार अभी लॉसेस चल रहे हैं कुछ क्वार्टर से इनको, जो इनका लास्ट सितंबर 2022 से इनको लगातार इनको लॉसेस चल रहे हैं। इस क्वार्टर में इनको 1.08 करोड़ का लॉस हुआ है। अच्छी बात यह है कि लॉसेस कम होते जा रहे हैं, ऐसी बात नहीं है कि लॉस को कम नहीं क्लियर कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं कि लॉस कम भी करें। क्योंकि अगर अपन यहाँ देखें तो दिसंबर में इनको 27.94 करोड़ का लॉस हुआ, फिर फिर उसके बाद 8.90 करोड़ का लॉस हुआ, फिर 3.09 करोड़ का लॉस हुआ और उसके बाद 1.08 करोड़ का लॉस हुआ। तो चलिए देखते हैं अब आगे अपन और ओवरऑल नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट में अगर अपन देखें तो इनको नेट लॉस है 26 करोड़ का। उसके पहले 105 करोड़ का प्रॉफिट था, लेकिन इस बार इनको नेट लॉस है 26 करोड़ का। अब चलते हैं कैश फ्लो को देखें तो माइनस टेन करोड़ का नेगेटिव कैश फ्लो है और उसके पहले माइनस सेवन करोड़ का नेगेटिव कैश फ्लो था, तो कैश फ्लो भी नेगेटिव है। अब अगर अपन इसमें देखें तो यहाँ शेयर होल्डिंग पैटर्न अपने को नहीं दिखा रहा है, तो अपन काम करते हैं, चलते हैं ट्रेंड लाइन में और वहाँ पे अपन देखते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न को। कई बार ऐसा होता है कि स्क्रीनर में अपने को शेयर होल्डिंग पैटर्न नहीं दिखाता, तो ट्रेंड लाइन के अंदर अपन पता कर सकते हैं। चलिए तो फिर अपन शुरू करते हैं इसमें पता करना। बड़ी सिंपल सा प्रोसीजर होता है, सर्च बार पे जा करके, और ये फ्री है इनका, ये चेक करना है इसमें, और इसमें काफ़ी अच्छा रिपोर्ट में काफ़ी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देते हैं। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसने 13.93% की रैली की थी इस स्टॉक ने। तो और देखते हैं चलिए, तो फिर अपने को यहाँ पे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन होती है, तो थोड़ा सा देखते हुए चलेंगे अपन। यहाँ पे अपने को दिख रहा है कि प्रमोटर होल्डिंग जो है वो 61.51% की है और पब्लिक होल्डिंग जो है वो है 38.45% की। तो इस तरीके से अपने को होल्डिंग भी बता दिया है। एफ आई एस की होल्डिंग वगैरह भी बता रहा है कि एफ आई एस की अभी कोई होल्डिंग नहीं चल रही है। लास्ट जो होल्ड किया था मार्च 2022 में होल्ड किया था, और म्यूचुअल फंड्स की कोई होल्डिंग नहीं है। और इस तरीके से प्लेजिंग वगैरह तक का डेटा ये अपने को दे देता है, अभी कुछ भी प्लेज नहीं है। तो ये बढ़िया काफ़ी इन्फॉर्मेशन अपने को विजुअली बहुत बढ़िया तरीके से बना करके दे देता है। तो चलिए अब अपन चलते हैं इनके चार्ट पे और थोड़ा समझते हैं कि क्या करना है। तो इनका ऑल टाइम हाई से वापस आने की कोशिश किया इन्होंने। इनका जो ऑल टाइम हाई था वो था अराउंड इनका क्लोजिंग थी three fifty two point zero five rupees की, थ्री सिक्सटी सेवन रुपीज़ का ऑल टाइम हाई था, तो थ्री नाइन्टी सेवन का बल्कि three ninety seven point five zero rupees का ऑल टाइम हाई था। तो खैर अपने को अपना व्यू अभी के लिए बनाना है, तो वहाँ से रिजेक्शन लेकर के अपना वापस यहाँ सेलिंग आई और सेलिंग आकर के एक लेवल को टच करके वापस आने की कोशिश कर रहा है। तो अगर अपन एक व्यू बनाना चाहें सेफ एंट्री के लिए 289 के बाद ही हम कुछ भी प्लान करेंगे। इसमें 289 के ऊपर ही कुछ भी प्लान करना हमारे ओपिनियन में सुरक्षित रहेगा। उसके पहले तो हमें कोई यहाँ पे एंट्री यहाँ पे दिख नहीं रही है क्योंकि रिजेक्शंस हैं, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी लेवल्स हैं। तो वही हमारा 289 ही हम हमारे लिए एक लेवल रखें हैं जिसके ऊपर हम कोई भी कंसिडरेशन करेंगे। छोटी क्वांटिटी में एंटर करेंगे और अपनी पोजीशन साइजिंग और स्टॉप लॉस का ध्यान रखेंगे। उतने ही क्वांटिटी में एंटर कीजिए जितने में अगर एक रुपये या दो रुपये नीचे भी जाता है तो आपको बहुत बड़ा निगेटिव ना देखने को मिले, क्योंकि अभी अभी अच्छी खासी रैली हुई है, प्लस 289 के ऊपर ही कोई मोमेंटम हम कंसिडर कर रहे हैं। तो बस इसमें इतना ही है। फिर नेक्स्ट में मिलते हैं आप लोगों से। ओके।